दिशाहीनता में हम अपने आपको कैसे परिपूरन मानें, कैसे वो मानें जिसकों के लेकर हम कह सकते हैं हाँ हमें जरा आज भरोसा है तो स्प्रिंग ओफ भी है, विंटर ओफ डिस्पेर भी है आप सब शायद ये मेरे साथ सोच सकेंगे कि आज के हर राजनेतिक दल में हमें बहुत ऐसे लोग मिलेंगे जिन्हें हम मानते हैं जिन्हें हम अपना आदर दे सकते हैं लेकिन हर राजनेतिक दल में हम ऐसों को भी पाएंगे जिनके साथ हम किसी लिफ्ट में अटकना नहीं चाहेंगे जिनके साथ हम शायद एक कप चाई भी नहीं पीना चाहेंगे ये दोनों हकीकत है इस हकीकात को हम लेकर अंधेरे में अपना राह ढूंड रहे हैं तो अब आज का जमाना हमें क्या कह रहा है क्या अपूर्णता को कुबूल करना पर्याप्त है शायद एक मेमोरियल लेक्चर के लिए पर्याप्त हो सकता है लेकिन उससे हमें कोई खुराक नहीं मिलने वाला न बवधिक नहीं किसी प्रकार का खुराक मेरा ये आज प्रस्ताद कि जो अपने आप को गांधी से प्रेरित समझते हैं और कभी-कभी अपने आप को गांधी वादी कहने की भूल भी कर लेते हैं उन सब को आज अपने आप से खुद से यह प्रश्न करना पड़ेगा कि हम क्या अपने आप पर वो काबू ला चुके हैं जो कि हम औरों में देखना चाहते हैं हमें उसका जवाब मिलेगा कि शायद नहीं मैं अपने बारे में जरूर कह सकता हूँ बिल्कुल नहीं आज हर आगमी राजनेतिक आगमी औरों पर आरोप लगाने में बहुत डक्ष हो गया है लेकिन स्वराज का जो मतलब होता है अपने स्वयम पर राज उससे ओ बहुत दूर है और अगर यही चलता रहे है तो आवर नेशन में बिल्कूत भी बने कोई किसी पर आरोप लगाता है तो उस पर एक काउंटर आरोप लगें कोई आज नहीं कह रहा है कि मुझसे गल्टी हुई है मैं गल्टी कबूल कर रहा हूं मैं अपने आपको सुधारने की कोशिश करूंगा कि चौरी-चौरा से हम सब बाकिव है कि सारे कॉंग्रिस के नेताओं को कारिकरताओं को गांधी ने ऐसा सदमा दिया चौरी-चौरा के बाद सत्या आंदोलन को रोक का कि वो उससे बहुत समय तक रिकावर नहीं हुए लिए अपने की तक पर वो उससेटियो में पूम्हां बदोर से मुएिदाओं की चौरी टीयों पर्टी ठी थिरकल चौरी-प्रीच्टलिस की मुएंटेओं ओध पन्सेफ तक लोँए आंब्स पूणतेओं में आम्सें फिर्ट। चार चीजें थी जिसके लिए गांधी को एकडम अनूठा माना जाना जाएंगे He was not afraid of death तीस जन्वेदी को हम याद रख सकते हैं He was not afraid of defeat He was not afraid of looking foolish And fourth most important He was not afraid of owning a mistake आज इन चारों को अगर हम लें मापदंड के तौर पर और पूछें की कौन है जो की ही not afraid of death defeat and looking foolish And most important not afraid of owning a mistake बहुत कम ये लेंगे इसी में हमारी सबसे बड़ी दिक्कत है एक पांचवा गुन उनमे था जो की आज खायव है हमारे बीच से बिल्कुल गाय है और वो खुद को समाज को कड़वे सच सुनाने का जो भी हम कहें सुशक्ती कहें ताकत कहें आदत कहें काहें तक्निक कहें जो लेओ ताक्निक यपन आदत कहें भी तवीज गुदी सुनल आद सुनल कवीज़ द्युद्व कोई ये कहने को तयार नहीं है कि मैं हाओ नहीं है। हारूं तो हारूं मैं अगर आपका स्नेयर लुटा दूं तो लुटा दूं लेकिन मैं सच जरूर कहना चाहता हूं that we as a people have also let our country down ये आज कोई कहने को तयार नहीं है। मेरे एक बहुत पुराने मित्रे अन्य देश में हमारे सफीर हैं। उनका मुझे दो दिन ही पहले email आया था कि जब मैं सुनता हूं यहां उस देश में कि क्या देली में और देली जैसे भारत के अन्य नगरों में महिलाएं विशेश कर बाहर से आरही महिलाएं इंतहा एक डम असुरक्षित हैं। तो मैं उनको क्या जवाब करूँ। यह भारत की आज एक पहचान है दुन्या में। भष्टाचार के दो पक्ष होते हैं। जो भष्ट है और जो भष्ट को भष्ट बनाता है या बनने देता है। दूसरे पक्ष को हम कुबूल नहीं कर रहे हैं। और तीसरा, पीडित वर्गों के राजनीतिक समर्थन को प्राप्त करने के लिए उस पीडा का जो उपयोग हो रहा है। उससे हम परिशित हैं। पर उस पीडा को दूर करने के लिए ठोस काम कई लोग कर रहे हैं। जो कि अपने आपको गांधिवादी नहीं बनाते हैं, बतलाते हैं पर वो काम कर रहे हैं। लेकिन उनकी संख्या कम हैं। उनके नामों से हम लोग परिचित भी नहीं है। जो गांधी का काम आज देश में हो रहा है। वो खास करके उन लोगों से हो रहा है जो कि अपने काम को गांधी का नाम नहीं दे रहे हैं जो कि अपने आप को गांधी के नाम से स्वयम परिचत नहीं कर रहे हैं जो कि अपने काम में रत हैं हर राजनेतिक दल किसी नेका के नाम का उपयोग कर रहा है गांधी का नाम परसों से उपयोग होता आ रहा है बाबा साहिब का नाम राजनेतिक दलों में देश भर में उपयोग हो रहा है कोई नीता जी के नाम से, कोई बाबा साहिब के नाम से और आज अचानक इतने सालों बाद सर्दार पटेल का नाम राजनाइतिक कार्यक्रमों के लिए उपयोग हो रहा है किसी ने बहुत अच्छी तरह सही कहा है कि this use of the name of great icons who are not alive today is the equivalent of body snatching from grapes यह बिल्कुल सही है कौन कह सकता है कि यह जो नेता है यह जो नेतागण है वो अपने इस नाम के उपयोग से संतुष्ठ होगी कोई नहीं कह सकता है कि लेकिन वो नाम उपयोग हो रहे हैं कि यह अपने में एक धश्टा चाहिए इस प्रणाली की शुरुवात गांधी जी के नाम के दुरुपयोग से ही हुई इसके बारे में कोई संद्य नहीं देश घर में यह होता रहा है और उसकी प्रतिक्रिया होती ही उसकी प्रतिध्वनी हमाद सुन रहे हैं कि बाकी अन्य नाम उसी तरह उनका उपयोग हो रहा है दुरुपयोग हो रहा है This is another great feature of the season of darkness in our times कि हमें खुद की कोई जोती मिल नहीं रही है पुरानी जोतियों को हम सुलगा सुलगा कर उसी के प्रकाश से अंधकार में अपना राड गुण रहे है आकाश में बुझे होए सितारों की रोशनी से अंधकार में अपना राड गूट रहे है दुनिया की बात जरफ भिन है दुनिया में आज महात्मा गांधी का नाम समकालीन नाम है भारत में वो पुरातनी नाम है हम उनकी छबी के सामने दीप शिखा को प्रतिजवलिद करकर पुषपारपन करकर साल में दो बार आत्मतुष्टी पा लेते हैं लेकिन दुनिया में विश्व में परियावरनी जो आंदोलन चल रहे हैं वो गांधी के तिलस्म से ऐसे प्रेरित हैं कि हम जानते नहीं हैं सोशल मूवमेंट और पॉलिटिकल पार्टी को जोड कर भारत में जो गांधी ने चमतकार किया था वो दुनिया भर में आज इन्वारन्मेंटल कॉजस के लिए गांधी सक्रियर काम कर रहा है आज भी यह हम नहीं जानते हैं और हम यह नहीं पहचानते हैं और जो मैंने कड़ी दवाईयों की बात करी है कोई भी आज हमें यह नहीं कह रहा है कि हम कहां भटक रहें कहां भूल कर रहें इन्वारन्मेंटल इंटेलिजेंस इकलोजिकल विज्डम कोई नहीं कह रहा है और नहीं कोई राजमिति कहेगा क्योंकि कौन राजमिति कहेगा कि हमें पानी और बिजदी का दुषप्रयोग करना चाहिए उसकी बचद करनाई चाहिए हम तो यह कहेंगे कि आप करते रही है उसका उपयोग कीमत हम देख लेंगे हमारी कॉर्परेट सेक्टर को हमें कई बढ़ाईयां देनी चाहें, निस्सन्दें आज इंडियन एंटर्प्राइज ने हमारे लिए जो कुछ किया है, हम सब उससे पाकिछ है लेकिन जिस प्रकार हमारे नैचरल रिसॉर्सेज को हमारा ही कॉर्परेट सेक्टर खोकला बना रहा है उसके बारे में कोई कॉर्परेट सेक्टर को चेतावनी देने के लिए तयार नहीं, कोई राजनेतिक दल देने को तयार नहीं कि शायद एक आध हो सकते हैं एकस्प्षिन्स हम जानते हैं कि हमारे खानों का किस तरह दुरुपयोग हो रहा है लेकिन कॉन है जो कि आज यह सवाल पूच रहा है what is the condition of our minds? what is the status of our mineral resources? what is the status of our natural resources? how much are you going to use today, tomorrow, the day after कोई नहीं पूछ रहा है कोलकता में मैंने कोई पचास बड़ी कॉर्परेट्स को एक पत्र लिखा कि बच्षत करके भी कोई चीज होती है आप मुझे ये बताएं कि बिजली और पानी बाकी आपके मिनेरल रिसोसे आपके रौ मेटेरियल पर मैं नहीं जा रहा हूं मात्र बिजली और पानी पर आप मुझे बताएं कि आप जिस तरह उसका इन दोनों चीजों का जो उपयोग कर रहे हैं क्या वो सही मात्रा में कर रह और अगर आवशक्ता से उपर कर रहे हैं तो आप कितनी बचत कर सकते हैं यह जो हमारा जो प्रदेश है वो विजली डेफिशिंट प्रदेश है तो आप पताएं जिस पते से मैं लिख रहा था उस पते की कुछ गरिमा है आपको ताजुब होगा कि मुझे